अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश हो आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से जो दोनों जहानों का परवरदिगार है। आज हम आपके लिए बहुत ही चटपटी और बहुत ही Masale wali biryani लेके आए हैं। अगर आप Masale wali biryani खाना पसंद करते हैं तो बिल्कुल सही जगह पे आप आए हैं। मसाला भी हम आप बिरयानी का आपके साथ शेयर करेंगे, बहुत ही टेस्टी, बाज़ार से भी अच्छा मसाला, और फिर उसके बाद बहुत ही चटपटी Masale wali biryani हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो आपने वीडियो को ध्यान से देखना है, स्टेप बाय स्टेप सभी कुछ क्लियर होता चला जाएगा। उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छा लगा करे तो लाइक ज़रूर कर दिया करें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलिए देख लेते हैं हमने कौन-कौन से मसाले इस्तेमाल किए हैं। बहुत ही लजीज, बहुत ही खुशबूदार आपका मसाला तैयार होगा और बिरयानी आप जब भी बनाना चाहेंगे तो फटाफट से बना सकते हैं। दस से बारह तेज़ पत्ते और एक प्याले भर के हमने यहाँ पे साबुत धनिया लिया है। और यहाँ पे देखिए हमने लाल मिर्च लिया हुआ है पंद्रह से बीस के करीब, और दस से बारह हमने यहाँ पे मोटी वाली इलायची ली हुई है। इलायची के मुंह को खोल के हम इनके दानों को अलग कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए कसूरी मेथी हमने दो टेबल स्पून ली हुई है। दो टेबल स्पून हमने यहाँ पे देखिए सौंफ ली हुई है। दो टेबल स्पून हमने सफ़ेद ज़ीरा लिया हुआ है। एक टेबल स्पून हमने स्याह ज़ीरा लिया हुआ है। दालचीनी के स्टिक दो हमने लिए हैं। दालचीनी के स्टिक को देखिए इस तरीके से टुकड़ों में तोड़ के हम इस्तेमाल करेंगे तो हमको पीसने में आसानी हो जाएगी। सब्ज़ इलायची भी हमने दो टेबल स्पून ली हुई है। एक टेबल स्पून हमने लौंग लिया है। छः से सात हमने यहाँ पे देखिए स्टार फूल लिए हैं और तीन हमने यहाँ पे जायफल लिया हुआ है। दो टेबल स्पून के करीब हमने जावित्री ली हुई है और एक टेबल स्पून हमने यहाँ पे काली मिर्च को लिया है। आपने यहाँ पे आके अब वीडियो को और ध्यान से देखना है कि कितनी देर तक कौन से मसाले रोस्ट होने हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे देखिए हमने एक पैन रख दिया है। पैन को हमने हल्की आंच पे गर्म होने के लिए रखा था और पैन हमारा गर्म है तो गर्म पैन में हम अपने सभी मसालों को धीरे-धीरे एक-एक चीज़ को डालते जाएंगे और रोस्ट करते जाएंगे। तो यहाँ पे तेज़पत्ता हमने डाल दिया है। तेज़पत्ता अच्छे से रोस्ट नहीं होता है और मसालों के साथ मिक्स होके ऊपर ऊपर हो जाता है, इसलिए हमने पहले डाल दिया है। और यहाँ पे देखिए लाल मिर्च का भी वही हाल होता है, जब हम मसाले डालते हैं तो मिर्च ऊपर आ जाती है और अच्छे से रोस्ट नहीं होती है। तो हम थोड़ा पहले इसको डाल देंगे और हल्के हल्के सी से एक मिनट तक रोस्ट कर लेंगे ताकि थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए हमारे मसाले और अच्छी सी खुशबू आने लगे। और उसके बाद देखिए हमने यहाँ पे साबुत धनिया डाल दिया है और देखिए हमने इलायची को इस तरीके से तोड़ के ऐड करना है। साबुत इलायची को नहीं ऐड करेंगे वरना ये अच्छे से रोस्ट नहीं होंगी और इस तरीके से हम खोल के डाल देंगे तो बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे। तो देखिए हम यहाँ पे कर रहे हैं तो अच्छे से नहीं हो रहा था मसाला, तो हमने यहाँ पे पैन को चेंज करके कढ़ाई ले ली है क्योंकि अभी हम कुछ और मसाले ऐड करेंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा हो जाता। आंच को हम बहुत ही हल्का रख के रोस्ट करेंगे ताकि बहुत ही अच्छी सी खुशबू एक्टिवेट हो जाए और बहुत अंदर तक हमारे मसाले क्रिस्पी हो जाएं। तो यहाँ पे बकिया बचे हुए मसाले देखिए हमने इसमें शामिल कर दिए हैं।
और यहाँ पे दालचीनी के जो हमने टुकड़े करके रखे थे उन्हें भी शामिल कर दिया है। और इसके बाद हम यहाँ पे स्टार फूल को भी इस तरीके से तोड़ के शामिल कर देंगे ताकि थोड़ा सा ये भी क्रिस्पी हो जाए, थोड़ा रोस्ट हो जाए। तो जब हम मसाले पीसें तो बहुत अच्छे से पिस जाए। जायफल को भी देखिए इस तरीके से तोड़ के हम इसमें शामिल करेंगे, बिल्कुल साबुत नहीं शामिल करेंगे। और उसके बाद एक से दो मिनट तक हम हल्की आंच पर रोस्ट कर लेंगे। बहुत ही अच्छी सी खुशबू एक्टिवेट हो जाए, बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो जाए तो हमने आँच को बंद कर देना है। आँच को बंद करने के बाद हम यहाँ पे कसूरी मेथी शामिल करेंगे। थोड़ी सी कसूरी मेथी हमने इसमें शामिल कर दी है और थोड़ी सी हमने बचा के रखी हुई है ताकि हम साबुत उसमें ऐड करें। मसाले जब हम पीस लेंगे उसके बाद हम ऐड करेंगे। तो देखिए मसालों को हमने बहुत अच्छे से ठंडा करने के बाद पीसना है। और यहाँ पे गरम पैन पे मैंने देखिए कसूरी मेथी को थोड़ा सा रख दिया था और थोड़े से साबुत मसाले हमने निकाल लिए हैं और बकिया मसालों को हमने बहुत ही अच्छा सा, बिल्कुल अच्छा सा फाइन सा पाउडर बना लिया है। देखिए यहाँ पे हमने सभी मसालों को निकाल लिया है और इसके बाद हमने साबुत जो कसूरी मेथी बचाई थी और थोड़ी सी तेज़पत्ता और यहाँ पे हम देखिए थोड़े से कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर इसमें शामिल कर रहे हैं। सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। और एक किलो गोश्त के लिए हमारा एक टेबल स्पून मसाला काफ़ी होगा। बहुत ही अच्छी सी खुशबू और बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आपको इस बिरयानी के मसाले से मिलेगा। तो इसको अच्छे से एयर टाइट जार में भर के आप रख दें और पूरी ईद उल अज़हा आप एकदम आराम से इसे इस्तेमाल करें। जब भी कोई मेहमान आए या जब भी आपको बिरयानी बनाना हो तो आप फटाफट से इस मसाले का इस्तेमाल करके बहुत ही जल्दी से बिरयानी बना सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे देखिए मैंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलिए अब अपना गोश्त बना लेते हैं। उसके लिए मैंने कुकर में तेल डाल दिया है। एक करछी के करीब मैंने इसमें तेल डाला है और चार मीडियम साइज़ के प्याज को इसमें मैंने देखिए इस तरीके से फ्राई कर लिया है। अगर आपके पास प्याज का बिरिस्ता हो तो यहाँ पे चार नहीं, सिर्फ एक प्याज का आप इस्तेमाल करिए। और देखिए मैंने सभी प्याज को निकाल लिया है, थोड़ी सी छोड़ दी है इसमें। और इसमें अब हम अपना गोश्त शामिल करेंगे। यहाँ पे एक किलो गोश्त मैंने लिया है और अच्छे से धुल के इसे इसमें शामिल कर दिया है। बीफ है और अदरक लहसुन का पेस्ट हम यहाँ पे दो टेबल स्पून शामिल करेंगे। और इसी के साथ ही इसमें हम नमक और हल्दी भी शामिल कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए एक छोटे चम्मच से मैंने हल्दी शामिल कर दी है और टेस्ट के हिसाब से नमक शामिल करें। कुछ खड़े गरम मसाले इसमें हम शामिल कर रहे हैं। एक चम्मच सफ़ेद ज़ीरा, एक मोटी वाली इलायची और एक स्टार फूल और हमने थोड़ी सी लौंग और सफ़ेद वाली इलायची इसमें शामिल कर दी है और अच्छे से हम अब इसको भूनेंगे। जब तक गोश्त अपना पानी ना छोड़ दे उतनी देर तक हमने चला के इसे भून लेना है। तो देखिए यहाँ पे गोश्त ने अपना पानी अच्छे से छोड़ दिया है। तो हम यहाँ पे कोई बाहर का पानी नहीं ऐड करेंगे और हम यहाँ पे ढक्कन लगा के गोश्त को गला लेंगे। गोश्त कैसा है उस हिसाब से हमने ढक्कन को लगाना है। यहाँ पे मैंने 25 मिनट तक ढक्कन लगा के पका लिया है और 5 मिनट पहले मैंने आँच को बंद कर दिया था। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छे से गोश्त हमारा पक चुका है। अभी थोड़ी सी जो कसर है वो हमारे मसालों के साथ पूरी हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए टमाटर को मैंने इस तरीके से चॉप कर लिया है।
चापर में डाल के हमने इस तरीके से चाप किया है, पीसेंगे नहीं हम, या तो हम फिर ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे या तो फिर चाप कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए जो biryani masala हमने बनाया है, एक चम्मच भर के हमने इसमें शामिल कर दिया है। और थोड़ा सा तीखा और हो जाए इसके लिए हमने आधे चम्मच से भी थोड़ा कम हमने इसमें लाल मिर्च का पाउडर शामिल कर दिया है। देखिए कितना ज़बरदस्त कलर आया है, कोई भी कलर हमने नहीं ऐड किया है। यहाँ पे हम थोड़ा सा नमक और शामिल कर देते हैं। अच्छे से हम चलाएंगे, अच्छे से चला के मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे अभी हमने पानी नहीं ऐड किया है, बस आँच को हम बहुत ही लो रख के यहाँ पे हम ढक्कन सिर्फ इस तरीके से रख के पकाएंगे। एक पाव टमाटर हमने चाप किया था, आधा टमाटर हमने गोश्त में शामिल कर दिया था और जो आधा टमाटर बचा है उसमें देखिए हमने आधा चम्मच biryani masala शामिल किया है। और देखिए जो प्याज का बिरिस्ता हमने बनाया है यहाँ पे हमने इसमें शामिल कर दिया है। यहाँ पे पुदीना और धनिया के पत्तों को इस हमने शामिल कर दिया है। और यहाँ पे देखिए सब्ज़ मिर्च को एक चम्मच हम शामिल करेंगे और इसमें हम शामिल करेंगे दही तीन टेबल स्पून। और इसमें हम नमक शामिल करके अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। बहुत ही चटपटा सा, बहुत ही फ्लेवरफुल हमारा ये मसाला तैयार हुआ है। और इसे हम चावल में यूज़ करेंगे, बिल्कुल अलग तरीके की हम बिरयानी बना रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए गोश्त हमारा बहुत ही अच्छे से पक चुका है। और अब इसमें हम थोड़ा सा और तीखा और चटपटा बनाने के लिए इसमें भी थोड़ी सी हरी मिर्च को शामिल कर देते हैं। तो हमारी बहुत ही चटपटी और बहुत ही लजीज बिरयानी तैयार होने वाली है। तो आपने वीडियो के साथ बने रहना है और वीडियो यहाँ पे आके ज़रा भी अच्छा लग रहा हो तो फटाफट से एक लाइक कर दें। और ये जो मैरिनेशन हमने बना के रखा हुआ है इसमें आधे नींबू का रस हमने निचोड़ दिया है। इसको अब हम साइड पर रखते हैं। और यहाँ पे देखिए हमने केवड़ा वाटर में थोड़ा सा कलर ऐड करके रख दिया है। सभी तैयारियाँ हम करके रख लेंगे। और यहाँ पे देखिए चावल को हमने थोड़ा सा पानी ज़्यादा लेके इसमें हमने उबलने के लिए रख दिया है। यहाँ पे एक किलो गोश्त है तो एक ही किलो चावल का हम इस्तेमाल कर रहे हैं। चावल जो हम अपनी अक्सर बिरयानी में बॉयल करते हैं उसी तरीके से हमने चावल को उबाला है, इसलिए हमने ज़्यादा डिटेल नहीं शेयर की है। सोया बरी की बिरयानी में भी चावल हमने इसी तरीके से उबाला था। हमने चावल को छानने के लिए किसी स्टैनर और किसी बर्तन का इस्तेमाल नहीं किया है। इसी बर्तन को हमने एक कपड़े से पकड़ के अच्छे से जो एक्स्ट्रा पानी था सब निकाल दिया है। और यहाँ पे देखिए अस्सी परसेंट तक हमारा चावल पका हुआ है, हमारा भगोना भी गर्म है। तो फटाफट से अभी हमारे भगोने में भाप बन जाएगी। जो मैरिनेशन हमने बना के रखा है इसको देखिए इस तरीके से हम चावल पे डालेंगे और इस तरीके से मिक्स कर देंगे। और फिर उसके ऊपर चावल के ऊपर देखिए हमने यहाँ पे केवड़ा वाटर और जो कलर हमने बना के रखा हुआ था उसे ऐड कर दिया है। और इसके ऊपर हम गोश्त को इस तरीके से पूरा लेयर लगा देंगे। और गोश्त के ऊपर लेयर लगाने के बाद हमने पुदीना और धनिया का इस तरीके से छिड़काव कर देना है। बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू और बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है पुदीने और धनिया से। तो हमने बस पाँच से सात मिनट के लिए इसे दम पे रखा है और बहुत ही अच्छे से जब भगोना गर्म होता है तो फटाफट से दम पे हो जाता है। यहाँ पे देखिए माशाल्लाह चेक करें, मेरे कैमरे की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है वरना मेरी बिरयानी बहुत ही अच्छी बनी है और खुशबू और जायका तो कमाल का है। तो आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें।
तो यहाँ पे देखिए हमने सर्व कर दिया है बिरयानी और पुलाव की बहुत सारी रेसिपी हमारे चैनल पे अपलोड है, तो आप हमारे चैनल का विज़िट करें। हमारे चैनल पे इंशाअल्लाह ताला आपको मायूसी नहीं होगी। बहुत ही मज़े मज़े की बिरयानी हमने अपलोड की हुई है। यहाँ पे मटन सूफियानी बिरयानी की रेसिपी हम आई बटन पे दे रहे हैं, उसे क्लिक करके आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और जब भी कोई रेसिपी ट्राई किया करें तो अपना फीडबैक लाजमी दिया करें। आपका फीडबैक देना, आपका कमेंट करना हमें बहुत ही अच्छा लगता है, इससे हमें बहुत ही हौसला मिलता है। बिरयानी और पुलाव की पूरी प्लेलिस्ट हमारे चैनल पे मौजूद है, तो आप ज़रूर चेक करें। बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपी हमने अपलोड की हुई है। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक तो ज़रूर कर दें, बिल्कुल फ्री है, कोई भी आपका नुकसान नहीं होगा। चैनल पर अगर नए हैं या अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे मेरे दिल से दरख्वास्त है कि अपने इस channel easy recipe by Shabina को सब्सक्राइब करके अपना प्यार देना हरगिज़ ना भूलें। जो लोग वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं और मेरा साथ दे रहे हैं उनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे, आप लोगों के रिज़्क़ में, उम्र में, ज़िंदगियों में, घरों में बरकत अता फ़रमाए, आपस में सुकून और मोहब्बत अता फ़रमाए। शबीना को भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह किसी टेस्टी, किसी मज़े की रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।